नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल पूछे गए प्रश्न से। कल जो प्रश्न पूछा गया था वह प्रश्न है कि चुशूल घाटी के नजदीक निम्न में से कौन सी झील है। चार ऑप्शन है, option A Menmacho, option B Lhamo, option C Nathula और ऑप्शन डी पेंगोंग त्सो। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी पेंगोंग त्सो। भारत चीन के बीच चल रहे सीमा गतिरोध से यह झील संबंधित है। चलिए बढ़ते हैं अपने आज के संपादकीय की ओर, और ये रहा आज का पहला संपादकीय जिसका शीर्षक है एंड ऑफ the tunnel. इसे लिया गया है द हिंदू न्यूज़पेपर से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार है अक्टूबर महीने का जीएसटी संग्रह। तो चलिए जरा देखते हैं जीएसटी संग्रह को। अक्टूबर महीने में जीएसटी संग्रह है कितना? एक दशमलव जीरो पांच लाख करोड़ रुपए। और सितंबर महीने में यह संग्रह कितना है? तो जीरो दशमलव नौ पांच लाख करोड़ रुपए। तो इसका मतलब यह है कि अक्टूबर महीने में जो जीएसटी का संग्रह हुआ है वह सितंबर महीने की तुलना में ज्यादा है। वहीं अगर अक्टूबर और सितंबर महीने में जो जीएसटी का संग्रह हुआ उसकी तुलना अगर पिछले वर्ष के सितंबर और अक्टूबर महीने से करें तो हम यह पाते हैं कि अक्टूबर महीने में पिछले वर्ष के अक्टूबर की तुलना में 10% ज्यादा जीएसटी संग्रह हुआ है। वहीं सितंबर पर अगर हम गौर करें तो पिछले वर्ष के सितंबर महीने की तुलना में इस वर्ष 4% ज्यादा जीएसटी संग्रह हुआ है। तो अब यहां पर बात यह कही जा रही है कि लॉकडाउन से संबंधित जो प्रतिबंध थे उन प्रतिबंधों में ढील दी गई है और ढील देने के कारण पूर्ति और मांग इन दोनों पक्षों में वृद्धि देखी जा रही है। तो जरा हम पूर्ति पक्ष देखते हैं। तो देखिए, पूर्ति पक्ष के अंतर्गत अगर हम परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स पर गौर करें तो हम यह पाते हैं कि परचेजिंग मैनेजर इंडेक्स जो अक्टूबर महीने का है उसमें कितना आंकड़ा है, वह आंकड़ा है 58.9% का। और यह जो 58.9% जो दिख रहा है वह 2007 के बाद से अपने उच्चतम स्कोर पर है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि औद्योगिक उत्पादन में वृद्धि हो रही है, क्योंकि पीएमआई का मान अगर लगातार 50% से ऊपर बढ़ रहा हो तो इसका मतलब है कि आर्थिक क्रियाकलाप में वृद्धि हो रही है। वहीं देखिए कोर इंडस्ट्रीज की अगर बात करें तो इसका मतलब है यहां पर क्या कि इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन मतलब औद्योगिक उत्पाद सूचकांक के अंतर्गत जो आठ कोर इंडस्ट्रीज हैं, अगर उसके आंकड़ों पर गौर करें तो हम यह पाते हैं कि सितंबर 2020 का जो आंकड़ा है वह इतना ही है जितना सितंबर 2019 का आंकड़ा था। यह भी सकारात्मक है। वह क्यों? वह इसलिए क्योंकि कोयला, विद्युत और स्टील जो ये जो औद्योगिक क्षेत्र है उसमें क्या देखा जा रहा है, उसमें धनात्मकता देखी जा रही है, मतलब उसमें सकारात्मकता देखी जा रही है। तो ये हमने बात की पूर्ति पक्ष की। अब हम बात करते हैं मांग पक्ष की। तो मांग पक्ष में तो सबसे बड़ी बात यहां पर क्या देखी जा रही है कि जीएसटी संग्रह में बढ़ोतरी हो रही है। और यह जो जीएसटी संग्रह में बढ़ोतरी हुई है वह इस वर्ष के पिछले आठ महीने की बात अगर हम करें तो उसमें यह सर्वाधिक है। वहीं आगे देखिए कि वाहन बिक्री, इसमें भी बढ़ोतरी हुई है। क्यों? अगर फोर व्हीलर्स की बात करें तो हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि अक्टूबर 2019 की तुलना में अक्टूबर 2020 में मारुति सुजुकी की बिक्री में 18% की बढ़ोतरी देखी जा रही है। वहीं टू व्हीलर्स की अगर हम बात करें तो हीरो मोटोकॉर्प की बिक्री में भी तेजी देखी गई है, मतलब उसमें ज्यादा बिक्री हुई है। और जो आंकड़े बता रहे हैं उसके अनुसार दोपहिया वाहनों की बिक्री में 35% की बढ़ोतरी देखी गई है। उसके अलावा रेल माल वहन राजस्व में भी बढ़ोतरी हुई है, साथ ही साथ डीजल की बिक्री में भी बढ़ोतरी हो रही है। अब यहां पर यह है कि इसी मांग पक्ष के अंतर्गत आंकड़े यह भी बता रहे हैं कि जो सूचीबद्ध कंपनियां हैं, मतलब जो लिस्टेड कंपनियां हैं, उनके तिमाही नतीजे जो निकल कर आ रहे हैं उसमें उनके लाभ को देखा जा रहा है और लाभ में वृद्धि को भी उसमें पाया जा रहा है। तो अब ये जो मांग पक्ष और पूर्ति पक्ष दोनों से संबंधित जो आंकड़े हैं और ये दोनों से संबंधित आंकड़ों में जो सकारात्मकता देखी जा रही है, अगर उसकी समीक्षा करें तो हम क्या यह भविष्यवाणी कर सकते हैं कि आर्थिक जो गतिविधि है या जो आर्थिक क्रियाकलाप है उसमें सुधार होता जा रहा है? तो अर्थशास्त्रियों का यह कहना है कि आर्थिक सुधार होगा या आर्थिक सुधार से संबंधित जो भविष्यवाणी की जा रही है तो इसमें अभी किसी भी निष्कर्ष पर पहुंचना एक जल्दबाजी हो गई, क्योंकि अर्थशास्त्रियों का यह मानना है कि सितंबर और अक्टूबर महीने के जो आर्थिक आंकड़े मिल रहे हैं वह आगामी महीने में भी जारी रहेंगे, उस पर अभी खुलकर नहीं कहा जा सकता। उसका क्या कारण है? उसका कारण यहां पर यह है कि जिस सितंबर और अक्टूबर 2020 के आंकड़ों की तुलना पिछले वर्ष के सितंबर और उसके आगे के महीनों से की जा रही है, तो यहां पर हमें यह बात गौर करनी पड़ेगी कि सितंबर 2019 एवं उसके बाद जो भी आर्थिक संकेतक मिले थे उसमें गिरावट देखी गई थी। तो मतलब यहां पर यह है कि जिस सितंबर अक्टूबर 2020 की तुलना सितंबर 2019 एवं उसके बाद के आर्थिक संकेतकों से की जा रही थी, तो वह तो खुद उस समय एक कमजोर स्थिति में मौजूद था। वहीं दूसरा कारण अर्थशास्त्री यह कह रहे हैं कि यह जो मांग में वृद्धि देखी जा रही है उसका कारण त्योहार के मौसम का होना है, क्योंकि एयरलाइंस, हॉस्पिटलिटी और पर्यटन इनकी स्थिति अभी भी दयनीय है। तो यह आवश्यक है कि वित्त मंत्रालय सावधान रहे। किसे लेकर? इस बात को लेकर कि बजट निर्माण की प्रक्रिया कुछ दिनों के बाद प्रारंभ होने वाली है। तो जब वित्त मंत्रालय बजट निर्माण की प्रक्रिया को प्रारंभ करेगा तो ये जो आंकड़े अभी मिल रहे हैं उन आंकड़ों को आधार बनाकर बजट से संबंधित अनुमान ना लगाएं, क्योंकि अगर यह कार्य सरकार करती है तो यह बुद्धिमत्तापूर्ण कार्य नहीं होगा। और जो भी बजट बनाया जाए तो उससे पूर्व व्यय का क्षेत्र या क्षेत्रवार जो प्रोत्साहन योजना है उससे संबंधित कार्य सरकार करे। यहां निष्कर्ष रूप में यह बात कही जा सकती है कि यह जो आशावादी आंकड़े अभी दिख रहे हैं, तो इन आशावादी आंकड़ों के बावजूद ना केवल आने वाले महीने बल्कि जो आगामी वित्तीय वर्ष है उस वित्तीय वर्ष में अनिश्चितता की स्थिति बनी रह सकती है। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि अगर कोरोना महामारी की दूसरी लहर आई तो फिर यह पूर्ति एवं मांग दोनों पक्षों को प्रभावित करेगा। तो अब हम यह जान चुके हैं कि औद्योगिक गतिविधियों में रफ्तार त्योहारी मांग के कारण है, और अगर यह मांग ठहर गई तो फिर संकट उत्पन्न हो सकता है। अब अर्थव्यवस्था को एक ऐसे प्रोत्साहन पैकेज की जरूरत है जिससे नियोक्ता, मतलब जो काम पर रखता है, नियोक्ता कर्मचारी को हटाने को मजबूर ना हो और नए रोजगारों का सृजन हो और लोगों के हाथों में नियमित आमदनी के रूप में पैसे आए, तभी बाजार में रौनक का सिलसिला बनेगा। तो इस प्रकार हमने पहले संपादकीय में अक्टूबर महीने में जो जीएसटी संग्रह हुआ है उस जीएसटी संग्रह के आधार पर हमने वर्तमान आर्थिक परिदृश्य पर चर्चा की। चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे संपादकीय की ओर। यह है दूसरा संपादकीय जिसका शीर्षक है लर्न फ्रॉम झारखंड स्कैम। इसे लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से।
और यह संपादकीय जीएस पेपर टू में शामिल विषय सरकारी नीतियों और विभिन्न क्षेत्रों में विकास के लिए हस्तक्षेप और उनके अभिकल्पन तथा कार्यान्वयन के कारण उत्पन्न विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इस संपादकीय का आधार क्या है? इसका आधार है झारखंड छात्रवृत्ति घोटाला। लेकिन इस झारखंड छात्रवृत्ति घोटाले पर विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पूर्व पहले हम यह देखते हैं कि प्रत्यक्ष हस्तांतरण लाभ या डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर ये क्या है, जरा इस पर गौर कीजिए। प्रत्यक्ष हस्तांतरण लाभ एक प्रणाली है जिसके माध्यम से लोगों के बैंक खातों में सीधे धनराशि अंतरित की जाती है। किसके द्वारा? सरकार के द्वारा। इसका उद्देश्य क्या है? तो सामाजिक कल्याण के उद्देश्य से सरकार के द्वारा जो विभिन्न योजनाएं चलाई जा रही हैं, तो इन विभिन्न योजनाओं से संबंधित जो लाभार्थी हैं उन लाभार्थियों की सही पहचान को सुनिश्चित करना ताकि कम से कम भ्रष्टाचार हो सके। मतलब ये कि जो राशि लाभार्थियों के हाथों में पहुंचनी चाहिए वो सीधे उनके हाथ में पहुंचे, इसको सुनिश्चित करना। अब झारखंड छात्रवृत्ति घोटाले के मामले को देखते हैं। तो सबसे पहली बात तो यहां पर यह है कि इस मामले को सामने लाया है the Indian express ने। The Indian express ने क्या किया कि केंद्र पोषित अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति योजना की जांच झारखंड में उसने अपने स्तर से की। तो जरा ये देखते हैं कि केंद्र पोषित अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति योजना जो है तो यह आखिर है क्या। तो देखिए, इसके अंतर्गत अल्पसंख्यक समुदाय से, से संबंधित जो छात्र हैं उन छात्रों का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया जाता है और इस ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन में आधार और बैंक अकाउंट का विवरण लिया जाता है। अब यहां पर योग्यता की शर्त क्या है? योग्यता की शर्त यहां पर यह है कि हर एक वो अल्पसंख्यक छात्र इस छात्रवृत्ति योजना का हकदार होगा जिसके अंक स्कूल की परीक्षा में 50% से ज्यादा है और उनके परिवार की वार्षिक आय एक लाख रुपए तक है। और फिर जब रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया सफल हो जाती है तो यह छात्रवृत्ति की राशि अल्पसंख्यक समुदाय के जो छात्र हैं उनके बैंक अकाउंट में पहुंचता है। तो इंडियन एक्सप्रेस ने पिछले महीने छह जिलों के पंद्रह स्कूल के रिकॉर्ड को खंगाला और ये छह जिलों के पंद्रह स्कूल किस राज्य से संबंधित हैं? यह संबंधित है झारखंड राज्य से। तो इंडियन एक्सप्रेस ने आखिर क्या पाया?
इस समाचार पत्र ने यह पाया कि स्कूल संबंधी जो आंकड़े हैं उन आंकड़ों में ही गलतियां हैं। वह कैसे? वह इस तरीके से, जरा उदाहरण देखिए कि एक तीन कमरे का स्कूल है जिसमें 80 छात्रों का नामांकन है और जबकि छात्रवृत्तियां कितने बच्चों को मिल रही है? 323। तो जरा आप देखिए कितने बड़े पैमाने पर यह हेरफेर है। वहीं तो देखिए कागज पर छात्रों का जो धर्म है उसको भी परिवर्तित कर दिया गया। मतलब यहां पर यह है कि एक आदिवासी जो छात्र है उसको कागज पर पारसी बना दिया गया। तो मतलब यह भी किया गया कि कागज पर छात्रों के धर्म को परिवर्तित कर उनको अल्पसंख्यक बना दिया गया। वहीं यह भी पाया गया कि जो छात्रवृत्ति प्राप्त करता है उसमें से कई तो अयोग्य पात्र हैं। मतलब यह कि कई घरेलू महिलाओं को यह छात्रवृत्ति योजनाएं मिल रही है। और इसमें यह भी देखा गया कि छात्रवृत्ति प्राप्त करने के लिए तो उपयोगकर्ताओं ने क्या किया कि उन्होंने आईडी और पासवर्ड वह बैंक स्टाफ, बैंक कॉरेस्पॉन्डेंस और स्टाफ, स्कूल स्टाफ से प्राप्त कर लिए उन छात्रों के। मतलब इस स्तर तक धोखाधड़ी हुई है। और यह जो घोटाले हुए हैं उसमें केंद्र और राज्य के जो अधिकारी हैं उन अधिकारियों के नाक के नीचे यह घोटाला हुआ है। तो अब अगर हम इस घोटाले की समीक्षा करें व्यापक रूप में, तो सबसे बड़ी समस्या इस देश में क्या है कि जो भी योजनाएं यहां पर चलाई जाती हैं और जिनके लिए चलाई जाती है उनको यह पता ही नहीं होता कि उनके लिए कौन-कौन सी योजनाएं सरकार सरकार लेकर आ रही है। अब अगर छात्रवृत्ति योजनाओं की ही हम बात करें तो अब योग्य जो लाभार्थी हैं उनको यह पता ही नहीं है कि उसके लिए सरकार इस प्रकार की किसी योजना को लेकर आई है। उसे यह पता ही नहीं है कि उसमें कुल कितनी राशि उसको मिलनी चाहिए और उसको यह भी नहीं पता है कि किस स्तर की सरकार इस योजना को लेकर आई है, मतलब केंद्र सरकार या राज्य सरकार। और देखिए यह जो चिंता है, इस चिंता को समाप्त करने के लिए, मतलब ये कि जो योजना है उस योजना के सुचारू संचालन के लिए, योजना के सुचारू निगरानी के लिए सरकार क्या लेकर आई? डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर को लेकर आई। लेकिन यहां सबसे बड़ी बात यह है कि अगर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की भी बात की जाए तो उसमें भी अंतिम निर्भरता किस पर होती है? मानवीय हस्तक्षेप की होती है, क्योंकि लाभार्थी के आवेदन को केंद्र तब स्वीकार करती है जब राज्य और स्कूल के प्राधिकारियों के द्वारा उसकी पुष्टि की जाती है। तो अब यहां पर यह है कि ठीक है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर में यह प्रावधान है कि सीधे लाभार्थी के बैंक अकाउंट में जो योजना की राशि है वह वहां पहुंच जाए। लेकिन अब यहां पर यह है कि लाभार्थी कौन होगा, तो फिर यह तय कौन करता है? यह तय करते हैं अधिकारी, यह तय करते हैं राज्य और जिले स्तर के प्राधिकारी। तो अब इसका समाधान क्या हो? तो समाधान के रूप में यहां पर यह बात कही जा रही है कि सरकार लाभार्थियों का उचित सत्यापन कराए और इसके लिए स्वतंत्र ऑडिट कराए और अनिवार्य रूप से स्वतंत्र वित्तीय और सामाजिक ऑडिटिंग करे।
जैसे एमजी नरेगा में किया गया। तो अब देखिए यहां पर अगर हम निष्कर्ष रूप में बात करें और फिर हम आ जाएं अगर मामले पर, तो अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति कार्यक्रम के अंतर्गत 2019-20 में अल्पसंख्यक मामलों के मंत्रालय के द्वारा 1400 करोड़ रुपए का आवंटन किया गया, जिसमें 61 करोड़ रुपए झारखंड राज्य को दिया गया। और 2015 से लेकर 2019 तक प्रतिवर्ष वित्तीय आवंटन में बढ़ोतरी हुई है, परंतु उन जो वित्तीय आवंटन है उसका क्या हुआ, उसका दुरुपयोग हुआ। और अगर सरकार यह दावा करती है कि स्कूल में अल्पसंख्यक पंजीकरण में वृद्धि हुई है और वृद्धि इस तरीके से हुई है, तो आम लोगों का उत्तरदायी सरकार के प्रति जो विश्वास है वह कम हो जाएगा, यह भी हो सकता है कि वह समाप्त हो जाए। इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने झारखंड छात्रवृत्ति घोटाले पर नजर डाली। चलिए बढ़ते हैं अपने तीसरे और अंतिम संपादकीय की ओर, जिसका शीर्षक है पेंशन प्लान्स। इस संपादकीय को भी लिया गया है फाइनेंशियल एक्सप्रेस से और यह संपादकीय जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय भारतीय अर्थव्यवस्था तथा योजना, संसाधनों को जुटाने, प्रगति, विकास तथा रोजगार से संबंधित विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस संपादकीय को भी विस्तार के साथ। इसका आधार क्या है? इसका आधार है गिग इकोनॉमी एवं सामाजिक सुरक्षा। तो चलिए देखते हैं पहले कि गिग इकोनॉमी आखिर है क्या। तो गिग इकोनॉमी डिजिटल अर्थव्यवस्था का परिणाम है, जिसमें रोजगार की जो प्रकृति की अगर हम बात करें तो यह प्रोजेक्ट आधारित होता है। जैसे कैब की बात कर लीजिए, चाहे उबर हो चाहे ओला हो, फ्रीलांस सॉफ्टवेयर डेवलपर्स हो, स्विगी, जोमेटो, ये सब के सब क्या है, ये गिग इकोनॉमी के उदाहरण है। अब यहां पर यह है कि गिग इकोनॉमी के अंतर्गत हमने क्या देखा कि रोजगार की जो प्रकृति होती है वह प्रोजेक्ट आधारित होता है। मतलब ये कि गिग इकोनॉमी के अंतर्गत रोजगार की प्रकृति की अगर हम बात करें तो यह नियमित नहीं होती है और इसमें आय निश्चित नहीं होता और नियमित भी नहीं होती है और उसमें सामाजिक सुरक्षा का अभाव होता है। तो आखिर ये सामाजिक सुरक्षा क्या है? तो दो उदाहरण है, एक हमारे पास यहां पर क्या है ईपीएफ और दूसरा यहां पर क्या है ईएसआई, मतलब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, और दूसरा एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस। तो बढ़ते हैं पहले ईपीएफ की ओर। देखिए ईपीएफ जो है वह कर्मचारी भविष्य निधि अधिनियम उन्नीस सौ बावन के अंतर्गत एक अनिवार्य बचत है और यह लागू कहां पर होता है? उन प्रतिष्ठानों पर लागू होता है जहां पर 20 या अधिक व्यक्ति कार्यरत होते हैं और उन कर्मचारियों के लिए यह अनिवार्य है जिनका वेतन पंद्रह हजार रुपए प्रति माह तक होता है और इसमें योगदान कर्मचारी के साथ साथ नियोक्ता के द्वारा भी किया जाता है। अब जरा देखें ईएसआई को, तो देखिए कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948 के द्वारा ईएसआई को लाया गया और यह उन प्रतिष्ठानों पर लागू होता है जहां पर 10 या अधिक व्यक्ति कार्यरत होते हैं और यह उन कर्मचारियों के लिए अनिवार्य होता है जिनका वेतन इक्कीस हजार रुपए प्रति माह तक होता है। और इसमें भी योगदान किसके द्वारा? कर्मचारी और नियोक्ता दोनों के द्वारा किया जाता है। अब इन दोनों को जानने के बाद अब यहां पर यह है कि आखिर हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं? तो हम चर्चा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि केंद्र सरकार ने जो सामाजिक सुरक्षा संहिता लाया है उसके अंतर्गत अब गिग कर्मचारी को भी उसमें शामिल करने वाली है। अगर मीडिया रिपोर्ट की माने तो आगामी वित्त वर्ष में सरकार गिग कर्मचारी को ईपीएफओ और ईएसआईसी के अंतर्गत शामिल करेगी। अब देखिए, समस्या यहां पर यह है कि गिग कर्मचारियों की ना तो नियमित और ना तो निश्चित मासिक आय होती है। और हमने वहां पर क्या देखा है कि ईपीएफ और ईएसआई में मासिक आय तय है एक निश्चित सीमा तक। तो इसलिए एडिटोरियल में यह बात कही जा रही है कि गिग कर्मचारी जिनकी जो आय है वह ना तो निश्चित होती है ना वो नियमित होती है, तो क्यों ना सामाजिक सुरक्षा से संबंधित जो प्रावधान सरकार ला रही है उसमें उनके योगदान संबंधी प्रावधान को लचीला बनाया जाए। इस दृष्टिकोण से एनपीएस या राष्ट्रीय पेंशन योजना काफी उपयोगी साबित हो सकता है। राष्ट्रीय पेंशन योजना जिसकी शुरुआत की गई 1 जनवरी 2014 से, पहले इसके अंतर्गत केवल सरकारी कर्मचारियों को शामिल किया गया था, लेकिन 2009 से 18 से 60 वर्ष के बीच प्रत्येक भारतीय नागरिक इस योजना में निवेश करने के योग्य हैं। इसके अंतर्गत निवेशक खाता की प्रकृति के आधार पर न्यूनतम 500 रुपए या 1000 रुपए तक निवेश कर सकते हैं। और खाता की प्रकृति का मतलब यहां पर यह है कि एनपीएस के अंतर्गत दो प्रकार के खाते होते हैं, एक टीयर 1 और दूसरा टीयर 2। तो उपाय के रूप में यहां यह बात कही जा सकती है कि सरकार सामाजिक सुरक्षा संहिता के अंतर्गत गिग कर्मचारियों का पंजीकरण एनपीएस के अंतर्गत करे, ताकि सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत गिग कर्मचारियों को योगदान करने में आसानी हो, साथ ही उनको रिटर्न भी ईपीएफ और ईएसआई से ज्यादा मिले। यहां रिटर्न की बात इसलिए की गई है क्योंकि हमें यह पता है कि ईपीएफ और ईएसआई की तुलना में एनपीएस पर रिटर्न ज्यादा मिलता है। तो इस प्रकार इस संपादकीय के माध्यम से हमने यह जाना कि गिग अर्थव्यवस्था से संबंधित सामाजिक सुरक्षा के उपाय का स्वरूप क्या होना चाहिए।
देखते हैं आज का प्रश्न। ये रहा आज का प्रश्न। प्रश्न है कि रोजगार के औपचारिक प्रकृति में निम्न में से किसकी भूमिका महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए कर्मचारी भविष्य निधि, ऑप्शन बी कर्मचारी राज्य बीमा, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। अंत में एक नजर इस प्रश्न पर। प्रश्न है कि आने वाले समय में स्वास्थ्य एवं आर्थिक संबंधी दोहरी चुनौतियां सरकार के समक्ष आ सकती हैं, इनसे निपटने के उपाय सहित इन चुनौतियों पर प्रकाश डालें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.